हाई वल्कम बैक टो दी चैनल दिस इस उमा और अब भी बज़े हैं साड़े नौ मैं चेरी को बस छोड़के आए हैं उसके बाद मुझे लगा मतलब ड्रेक्फस्ट करूं या यह सारे कपड़े तैय करूं कि बहुत टाइम से ऐसे पड़े हुए थे मेरा एक के बाद एक लॉ मेरा फॉलते जा रहा था फिर रखते जा रही थी पर फोल्डिंग नहीं हो पा रहा था मेरा तो मैंने फाइनल सोचा कि फोल कर ही लों रखी दूं नहीं तो ऐसी बढ़ा रहेगा और एक लॉट मेरा जमाफ हो रहा है तो एनीवेज यहां पर ठंडी आज तो बहुत ही ज्य अगर टाइम मिले तो रात के लिए कुछ बना के रखूँगी क्योंकि रात में मेरा मन नहीं करता है उतना कुछ करने के लिए बहुत ठंड लगती है और कल एक इंसिजेंट हो गया कि मेरी ममी का एकसिजेंट हो गया वहा फ्री टुक टुक के लिए खड़ी थी तुक टुक में जाएंगे फिर से तो पीछे से और एक टुक टुक आया और ममी को जोर से धकका मारा दो गए और घीँ सब्सक्रीज करत duż में रोड के उपड़ फिर मम्मी को वहाँ लोग पकड़के फिर घर तक पहुंचा दिया बट मम्मी इतना जारा ट्रॉमाटाइज थी ना अधी डर लगता है ट्रक से है ना साइट से चला जाए उसमें डर लगता है और मम्मी तो इतने सामने से देखी मम्मी बार-बार ये बोल रही थी कि मुझे करना वो विल्स बार-बार आंकों के सामने आ रहा है मम्मी को चोट लगी है यहां पे हाथ पे पैर और जो चेस्ट ममी कल गई भी थी डॉक्टर के पास थैंक्फुली कुछ ऐसा सीरियस इंजेरी नहीं है फ्रैक्चर वगरा कुछ है नहीं बट बोडी पेन बहुत जाता है थैंक्फुली अब इस सही है मम्मी को दवाई दिया है बहुत सारा पेन किलर भी दिये है आइस पैक लगाने के लिए बूला है बट लग ऐसा कभी सोच्चा नहीं था ऐसा हो का तो अभी चेरी के स्कूल में ना कुछी दिनों में कुछी महीनों में उसका एक्जाम होने वा है तो कुछ दिनों से यह सब कुछ सिखाया जा रहा है ठीक है समान अक्षरों पर गोला लगाओ मतलब इन में से आपको ढूंगना पड़ेगा जैसे यह यहां पे कहां है इसको आइडेंटिफाइब करना है है ठीक से बाटो अभी सेन जैसे इंग्लिश का भी है आप लोग ने बहुत दिनों से मेरा कोई व्लॉग नहीं देखा होगा और इस बीच में कोई मैंने व्लॉग बनाया भी नहीं क्यूंकि मेरी तवियत जो है थोड़ी से खराब थी थोड़ी से नहीं काफी खराब थी ब अधाया था पर उस नाम पूजा के नाम पर तो सारे टेस्ट जो है मेरे हो नहीं पाया थे तो रक्र ने बोला ठीक है कोई बाद नहीं आप यहां आके मतलब आ करा लेना फिर मुझे भेज देना वो टायक की प्रॉब्लम मेरे से हो रा था मेरे साथ एक था मेरा जो बहुत अधायम से चल रहा था मुझे पैनिक अटेक आता है कभी-कभी ऐसा नहीं कि मतलब दो-चार दिन बाद ऐसा होता है कभी-कभी जैसे मानलो अभी हुआ था मेरा डेर साल बाद हुआ यह बहुत लॉंग ड्यूरेशन के बाद मेरे साथ हुआ तो बहुत सेवियोर हो गया था अधोच चिए जी वहरा नहीं पाइए और एको और होल्टर अभी बाकित कहीं है तो वाकित सब कुछ सही है आधी में थोड़ा सा इस्यूले थोड़ा सा माइनर है और जो पी एफ्टी मतलब में थोड़ा सा प्रॉब्लेम लेक़ यह था यह वाला का इश्यू जो मेडिसन की डॉक्टर हम देख रहे थे और सेकंड जो इश्यू था वह था गाइनिक कुछ टाइम से मेरा थोड़ा बहुत पीरियड का इश्यू चल रहा था तो पेन हो रहा था बार-बार और अभी ये दो मेहनों में मुझे बहुत जाद इश्यू है तो सोनो मेरा यूटरस में थोड़ा बहुत इंफेक्शन हो गया है तो उसके लिए मुझे यह सारी जो प्रॉब्लम आ रही है तो मैं अभी एंटिवाटिक्स में हूं लेट सी और अभी पेन किलर लेना है फिर से मुझे थोड़ा सा क्रैम पा रहा है तो अभी एक पेन किलर मुझे मैंने थोड़ा बहुत ब्रेक्फस्ट किया खाने का मन नहीं कर रहा था मट किया और एक चीज यह जो पैनिक अटेक और इंग्जाइटी डिप्रेशन यह सब जो होता है अगर आपको भी आता है मैं इन डीटेल्स नेक्स्ट कुछ ब्लाग में बताऊंगी आज मैं नहीं ब हो पाता है यह क्यूरेबल नहीं है बत यह आपके हागमें तो इस ब्लॉग में दौ-दो मैंने अच्छा वाला तो ब्लॉग नहीं यह नियूस सुनाया है तो इसलीए मैं इस ब्लाग को छोटा ही रखती हूँ आफिस दे नहीं अधिन नेक्स ब्लाग में मिलेंगे थिक है